हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको बताऊंगा होटल और रेस्टोरेंट में egg curry kaise बनाई जाती है। बिल्कुल अलग और नया तरीका बताने वाला हूं। इस तरह से आप egg curry बनाएंगे ना, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। और अगर आप सीखना चाहते हैं वीडियो को बिना स्किप के लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपने एग लेने हैं, एग को ना बॉईल करना है। तो देखिए मैंने पानी रख दिया गैस के ऊपर, बट अभी गैस मैंने चालू नहीं की है। ठंडे पानी में आपने एग डाल देने हैं, साथ में थोड़ा सा ना नमक डाल दीजिए और गैस की फ्लेम आपने ना लो रखनी है। लो फ्लेम में इनको पंद्रह मिनट तक बॉईल कर लीजिए। पंद्रह मिनट में एग जो अच्छे से बॉयल हो जाते हैं, तब तक ग्रेवी बना लेते हैं। ग्रेवी बनाने के लिए तीन प्याज और दो टमाटर लिए हैं। जो प्याज है इसको आपने ना स्लाइस काटना है। जितना पतला स्लाइस आप काट सकते हैं उतना पतला स्लाइस आप प्याज को काट लीजिए। देखिए प्याज को वन बाई टू करना है और इस तरह से पकड़ के आप प्याज को काटेंगे ना तो आपका प्याज एकदम फाइन स्लाइस हो जाएगा। आप मेरे बताए हुए तरीके से egg curry बनाएंगे ना, एकदम स्मूथ ग्रेवी बनेगी और टेस्ट भी बहुत ही बेहतरीन आएगा। तो देखिए इस तरह से प्याज को आपने फाइन स्लाइस काट लेना है। इसके बाद इसको मसल लीजिए ताकि इसके जो लच्छे हैं वो अलग हो जाएँ। और जो टमाटर है इनकी आपने प्यूरी बना लेनी है। तो टमाटरों को मैंने पीस लिया है। इसके बाद आपने कढ़ाई लेनी है, उसमें थोड़ा सा ना ऑयल ऐड करना है। तो ऑयल मैंने ज़्यादा तो डाला है क्योंकि जो प्याज है इसको हमने ना फ्राई करना है। जो एक्स्ट्रा ऑयल बच जाएगा उसको नेक्स्ट टाइम तड़के में यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए सारा प्याज मैंने डाल दिया एक बार में। यहाँ पे गैस की फ्लेम आपने हाई करनी है और हाई फ्लेम में आपने प्याज को ना तब तक पकाना है जब तक प्याज का कलर जो है लाइट गोल्डन ब्राउन होना शुरू ना हो जाए। तो फ्राई प्याज की जो हम ग्रेवी बनाते हैं ज़्यादातर नॉन वेज डिशों में यूज़ करते हैं, तो आप इस ग्रेवी का यूज़ ना egg curry बनाने में भी कर सकते हैं। तो देखिए प्याज का कलर यहाँ पे लाइट गोल्डन ब्राउन हो चुका है। इसके बाद आपने गैस की फ्लेम एकदम लो कर देनी है और कंटिन्यू पलटा यहाँ पे चलाते रहना है ताकि सारे प्याज में एक जैसा कलर आए। तो कलर देखिए कितना अच्छा सुनहरा कलर हो चुका है प्याज का। इसके बाद आपने ना एक छन्नी लेनी है और इस प्याज को आपने एक छन्नी में छान लेना है। इससे क्या होगा, प्याज को फ्राई करने के लिए हमने जितना भी ऑयल का यूज़ किया था वो पूरे का पूरा निकल जाएगा और आपका जो खाना है ना एकदम लेस ऑयली भी हो जाएगा। तो ये देखिए अच्छी तरह से तेल को आपने निकलने देना है और प्याज को आपने ना एक मिनट तक हिलाना नहीं है, इसी तरह से रहने दीजिए। एक मिनट के बाद आप इसको ना बिखेर दीजिए। इससे क्या होता है, प्याज जो नीचे के ऊपर कच्चा कच्चा थोड़ा सा रह जाता है ना, उसमें भी एक अच्छा कलर आ जाता है। तो देखिए आज के बाद कभी भी आपने ब्राउन प्याज बनाना हो तो कम क्वांटिटी में इस तरह से बना सकते हैं। अब जब प्याज आपका ठंडा हो जाएगा इसके बाद आपने इसको ग्राइंड करना है। तो देखिए तो प्याज को मैंने मिक्सी ग्राइंडर जार में डाल दिया है। बारह से पंद्रह आपने काजू लेने हैं, इनको गर्म पानी में बीस मिनट तक भिगो के रखना है ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। और काजू भी आपने प्याज के साथ में ही डाल देने हैं। इससे ना ग्रेवी में अच्छी रिचनेस भी आएगी और अच्छी बाइंडिंग भी आ जाएगी, ग्रेवी बढ़ जाती है इससे। दो बड़े चम्मच आपने इसमें दही ऐड करना है। दही आपकी ज़्यादा खट्टी नहीं होनी चाहिए, फ्रेश दही का आपने यूज़ करना है। थोड़ा सा साथ में पानी ऐड कीजिए और इन सारे ingredients को अच्छी तरह से पीस लेना है। एकदम फाइन आपने इसका ना पेस्ट बना लेना है। तो ये हमारा ग्रेवी का जो मीज है वो तैयार हो चुका है। इस तरह से आपने पहले ना तैयारी कर लेनी है। देख सकते हैं कितनी सारी आपकी ग्रेवी बन के तैयार हो जाएगी। और थोड़ा सा मैंने प्याज बचा लिया था, तो इस प्याज को आपने ना इस तरह से मैश कर लेना है। थोड़ा सा इसको क्रश कर लीजिए हाथों से। इसका यूज़ हम ग्रेवी के लास्ट में करेंगे ताकि प्याज के थोड़े से चंक्स भी आएँ ग्रेवी में। जिस ऑयल में हमने प्याज फ्राई किया था उसी ऑयल में से थोड़ा सा ऑयल लेना है। जैसे ऑयल गर्म हो जाएगा दो आप इसमें तेज पत्ता ऐड कीजिए, एक टुकड़ा आपने दालचीनी ऐड करना है, एक बड़ी इलायची, एक छोटा सा पीस जावित्री ऐड कीजिए, दो मैंने इसमें लौंग ऐड किए हैं और दो छोटी इलायची ऐड करेंगे। खड़े मसालों के साथ ना अच्छा फ्लेवर आता है ग्रेवी में। छोटा सा टुकड़ा मैंने इसमें बटर का भी ऐड किया है और एक छोटा चम्मच भर के आपने अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करना है। गैस की फ्लेम आपने मीडियम रखनी है और मीडियम फ्लेम में अदरक लहसुन के पेस्ट को अच्छी तरह से पका लेना है। अब बटर क्यों मैंने ऐड किया, जब भी आप अदरक लहसुन के पेस्ट को पकाते हैं बटर के साथ पकाएंगे ना तो ऑयल के छींटे कढ़ाई से बाहर नहीं आते हैं, तब मैंने यहाँ पे बटर का यूज़ किया है। और इसके बाद आपने आधा चम्मच इसमें हल्दी पाउडर ऐड करना है, एक छोटा चम्मच आप इसमें भर के कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर दीजिए ताकि ग्रेवी में अच्छा कलर आए निकल के। एक छोटा चम्मच आपने धनिया पाउडर ऐड करना है, आधा चम्मच जीरा पाउडर का यूज़ कीजिएगा। और तीखा करने के लिए आपने थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर ऐड करना है। जो कश्मीरी मिर्च है वो तीखी नहीं होती है, तो लाल मिर्च का पाउडर मैंने थोड़ा ही यूज़ किया है। मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए, जैसे मसाले मिक्स हो जाएंगे इसका ज़्यादा पकाना नहीं है। साथ साथ में आप यहाँ पे टमाटरों का पेस्ट ऐड कर दीजिए। अगर आप मसालों को ड्राई में पकाएंगे क्या होता है कि ना उनसे कड़वा टेस्ट आ जाता है। तो टमाटर भी मैंने डाल दिए हैं, टमाटरों के साथ में नमक ऐड कर दीजिए, आधे से थोड़ा सा ज़्यादा चम्मच आपने इसमें नमक ऐड करना है। गैस की फ्लेम आपने मीडियम टू हाई रखनी है। टमाटरों को अच्छी तरह से पकाना है, तब तक पकाना है जब तक टमाटर पकने के बाद ऑयल छोड़ना शुरू ना कर दे। देखिए टमाटर ने पकने के बाद यहाँ पे ऑयल छोड़ दिया है और हमारा जो मसाला है बिल्कुल ड्राई भी हो चुका है। अब आपने इसमें जो प्याज का पेस्ट बना के रखा था वो ऐड कर देना है और मिक्सी ग्राइंडर जार में थोड़ा सा ना पेस्ट चिपको रह जाएगा, थोड़ा सा पानी डालिए, वो भी आपने साथ में डाल देना है। पानी का यूज़ आपने कम करना है क्योंकि जो पेस्ट है ना इसको अच्छी तरह से पकाना पड़ता है, नहीं तो इसमें हमने काजू दही वगैरह ऐड किया है उसका कच्चा टेस्ट रह जाता है। तो क्या देखिए ग्रेवी में बॉयल आ चुका है, ऊपर से कवर कर दीजिए क्योंकि ग्रेवी बहुत ज़्यादा छींटे मार रही है यहाँ पे। पाँच से छः मिनट तक आपने मीडियम टू हाई फ्लेम में ग्रेवी को पका लेना है। बीच में एक दो बार इसको ना हिलाते भी रहिएगा पलटे से ताकि ग्रेवी कढ़ाई से चिपके ना। तो देखिए ग्रेवी बिल्कुल ड्राई सी हो चुकी है, बट इसको आपने ना भूनना है एक से दो मिनट तक हाई फ्लेम में। होटल और रेस्टोरेंट में जो ग्रेवियाँ बनाई जाती हैं उनको तीन से चार चार घंटे तक पकाया जाता है, तभी खाने में एक अच्छा टेस्ट निकल जाता है। बट घर में अगर आपने वो टेस्ट लाना हो तो मेरे स्टेप्स को ज़रूर फॉलो कीजिएगा। तो देखिए अच्छे से ग्रेवी ने ऑयल छोड़ लिया है, मैंने अच्छे से इसको भून भी लिया था। इसके बाद आपने इसमें पानी ऐड कर देना है। जब ग्रेवी पक जाती है फिर आप इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। तो डेढ़ कप मैंने इसमें पानी ऐड कर दिया है। अच्छी तरह से पानी को भी ग्रेवी के साथ मिक्स कर लेते हैं। गैस की फ्लेम आपने ना हाई कर देनी है ताकि जल्दी से ग्रेवी में बॉयल आ जाए। आप गर्म पानी का यूज़ भी कर सकते हैं यहाँ पे। तो इसके बाद आपने इसमें जो ब्राउन प्याज क्रश करके रखा होगा वो ऐड कर देना है और ब्राउन प्याज को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। और इसके बाद आपने ना ग्रेवी को ज़्यादा पकाना नहीं है क्योंकि ग्रेवी ऑलरेडी पक चुकी है। तो इसमें आपने थोड़ी सी कसूरी मेथी ऐड करनी है रोस्ट की, थोड़ा सा आप इसमें garam masala powder ऐड कर दीजिए। होममेड garam masala powder का मैंने यहाँ पे यूज़ किया है।
और इनको भी अच्छी तरह से आपने मिक्स कर लेना है। आपको इसमें कोई एक्स्ट्रा क्रीम वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि काजू के पेस्ट का यूज़ किया है तो उससे ऑलरेडी अच्छी रिचनेस आ जाती है ग्रेवी में। और ग्रेवी को ऊपर से कवर कर देना है ताकि ग्रेवी ठंडी ना हो। और ये देखिए पंद्रह मिनट तक हमारे जो एग हैं अच्छी तरह से यहाँ पे बॉयल हो चुके हैं। इसका मैंने इनको ना ठंडा कर लिया है। अब आपने इनको पील करना है। तो अगर आपने एग को अच्छी तरह से पंद्रह मिनट तक बॉयल किया होगा तो इनका जो छिलका है देखिए आसानी से निकल जाता है। तो इसी तरह से आपने एग को ना पील कर लेना है। धोना चाहे इसके बाद भी धो सकते हैं। अब देखिए सारे एग मैंने पील कर लिए। इसके बाद आपने इनमें कट लगाने हैं। तो मैं देखिए इस तरह से इसमें घुमा के कट लगा रहा हूँ। आप सीधे में भी कट लगाना चाहें तो लगा सकते हैं। कट लगाने से क्या होता है, ग्रेवी और मसालों का जो टेस्ट है ना एग के अंदर तक जाता है, एग खाने में फीके नहीं लगते हैं। देखिए देख सकते हैं सारे एग को मैंने कट लगा दिए हैं। ऊपर से थोड़ा सा आपने नमक स्प्रिंकल करना है, थोड़ा सा हल्दी पाउडर स्प्रिंकल कीजिए, इससे अच्छा कलर आएगा। और थोड़ा सा आप ऊपर से लाल मिर्च का पाउडर स्प्रिंकल कीजिए। थोड़ी सी आपने ना Kasoori methi डालनी है। अच्छी तरह से एग को ना मिक्स कर लीजिए मसालों के साथ में। तो ये देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया। इसके बाद आपने ना ऑयल जो बच गया था देखिए फ्राई में से थोड़ा सा इसमें से ऑयल लेना है। उतना ही ऑयल का यूज़ कीजिएगा जिसमें आपके एग जो है अच्छी तरह से शैलो फ्राई हो जाए। ये ऑयल जो आपने पैन में डाल देना है। गैस की फ्लेम आपने मीडियम रखनी है। ऑयल जैसे गर्म हो जाएगा इसमें आपने एग ऐड कर देना है। और अब गैस की फ्लेम आप मीडियम टू हाई कर दीजिए और एग को आपने तब तक यहाँ पे शैलो फ्राई करना है जब तक इनके बाहर से एक अच्छा कलर ना आ जाए। और एग को आपने ना घुमाते रहना है देखिए इस तरह से, ताकि सारे एग के बाहर से ना एक जैसा कलर आए। अच्छे से जैसे एग फ्राई हो जाएंगे इसके बाद आपने इनको ना ग्रेवी में ऐड कर देना है। देखिए अब ग्रेवी हमारी यहाँ पे गर्म है तो एग भी मैंने देखिए साथ में ही डाल दिया है। आप इनको डीप फ्राई करना चाहें एग को तो डीप फ्राई करके भी डाल सकते हैं यहाँ पे ग्रेवी में। अच्छी तरह से एग को ना ग्रेवी के साथ मिक्स कर लेते हैं। इसके बाद आपने ना गैस की फ्लेम एकदम लो ही रखनी है और ग्रेवी को आपने ऊपर से ना कवर कर देना है। और एग को आपने ग्रेवी के साथ कम से कम दो से तीन मिनट तक यहाँ पे पका लेना है ताकि ग्रेवी का जो टेस्ट है एग के अंदर तक आ जाए। ये देखिए अच्छी तरह से ग्रेवी ने यहाँ पे ऑयल छोड़ दिया है और कलर भी बहुत ही बेहतरीन आ चुका है ग्रेवी का और एग के अंदर तक ग्रेवी और मसालों का अच्छा टेस्ट भी आ चुका है। आप इस egg curry को राइस, रोटी, नान के साथ सर्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। Okay friends, thank you.